गुमला के घाघरा प्रखंड में बड़ा हादसा हुआ है। घाघरा थाना के नवडीहा पुल के डिवाइडर से टकराने के बाद बाराती पिकअप गाड़ी पुल से 40 फीट नीचे गिर गई, जिससे पिकअप वाहन में सवार दो दर्जन बाराती घायल हो गए। सभी घायलों का प्राथमिक उपचार घाघरा अस्पताल में होने के बाद गुमला व रांची रेफर कर दिया गया है। इस हादसे के बाद कई लोग मदद के लिए पहुंचे और सभी घायलों को अस्पताल पहुंचाया है। बताया जा रहा है कि गुमला के चैनपुर प्रखंड स्थित केरागानी गांव से बराती लोहरदगा जिला के कंडरा डीपाटोली गांव गई हुई थी। वापसी के क्रम में नवडीहा पुल के डिवाइडर से गाड़ी टकरा गई, जिससे पुल के नीचे गिर गई और यह हादसा हुआ है। कांग्रेस नेता शिवकुमार भगत ने कहा है कि यह हादसा विजय साहू कंस्ट्रक्शन और एनएचआई की लापरवाही से हुई है। पुल दो साल से बन रहा है, लेकिन अब तक पूर्ण नहीं हुआ है, जिससे आए दिन इस पुल में हादसे हो रहे हैं। इससे पहले भी इस पुल के कारण कई लोगों की जान चली गई है। इसके बाद भी गुमला प्रशासन इस पुल को पूर्ण कराने की दिशा में पहल नहीं कर रहा है। उन्होंने कहा है कि अगर पुल जल्द ना बने तो इससे आए दिन हादसे होते रहेंगे। उन्होंने बताया कि यह हादसा दर्दनाक है, प्रशासन को इस हादसे से सबक लेनी चाहिए।
Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही, रफ्तार नहीं।